जे बी के एसेस के केंद्रिय महामंत्री अबरार हुसैन और फिर रोखी को नेट कॉलिंग के माध्यम से जान से मारने की धमकी मिली है मंगलबार को पचंबा थाना में इन्होंने इससे संबंधित लिखित मामला दर्च करवाया है दिये गया आवेदन में बताया गया कि बिना पहचान के नंबर से कॉल कर गंदी गंदी गालिया दिया गया और गोली मारने की धमकी दी गई धमकी से संबंधित वोईस रिकॉर्डिंग भी रोखी के पास उपलब्ध है वोईस क्लिप भी थाना प्रभारी को उपलब्ध करा दिया गया है रौकी ने बताया कि पुछे जाने पर जंडा मैदान के पास से कॉल करने का बात कहा गया और जंडा मैदान से मिलने को कहा गया इन्होंने पुलिस प्रिशासन से मांग करते हुए कहा कि जल्द से जल्द धमकी देने वाले व्यक्ति को चिन्हित कर कानूनी कारवाई की ज़ए उस ने ताम के मैं इसके तो आगे चीया है तो आगे मैंने जब मेरे कोपर कॉल आ है तो फिर मैं मैं और जाया और पर चंबस ना के लिए? लिखी तोर पे कि मुझे अन्नोन नंबर से जो नेट का नंबर उससे मुझे लगतार पॉल आ रहा है उसे दांस मारने की उसे मुझे धंकी दी जा रही है आपने लिखी तावेदन कब दिया लिखी तावेदन मैंने कल लगभग सब्सक्राइब करता हूं कि इस तरह को जो अंजान दे रहा है अगर अगला इंसान इसको सीईयस मेले के मेरे साथ कुछ हाथ साह होता है तो इसके जिम्म वार कोन उड़ा क्या आपको किसी पर सब्सक्राइब है यह वाइस जो आया है वह ने पहली कि सुना ए को मैं पाचान भी नहीं सकता हूं हाँ मैं यह कह सकता हूं कि जिस्त उसको बोलने के लहजा है जो तरीका है वो कोई लोकल ही बंदा है को लोकल ही लड़का है मेरा नाम अब रार हुसेन हुआ हुआ और विदान सभाव परवारी हुआ अब तहां के रहने वाला हूं पचंबा थाना पचंबा करें और घार हुआं अ मेरा थाना पचाम बापता है